आप देख रहे हैं भारतवर्ष 24 न्यूज़। मिर्जापुर विंध्याचल थाना क्षेत्र के ग्राम विरोही के मामले में अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश ने 31 साल पुराने मामले में सुनाई सजा। थानाध्यक्ष सहित छह पुलिसकर्मियों को मिली पाँच पाँच वर्ष की कठोर सजा। वर्ष उन्नीस में एनडीपीएस एक्ट में कार्रवाई करने पहुँची थी पुलिस। पुलिस की प्रताड़ना से वांछित की मां ने मौके पर किया था आत्महत्या। बेटे की तहरीर पर पुलिस के खिलाफ दर्ज हुआ था मुकदमा। सीबीसीआईडी की जांच में दोषी पाए गए थे पुलिसकर्मी। मिर्जापुर से गुफरान अहमद की रिपोर्ट।
इस मामले में जरा सन्नट एंड सल में मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ। ये एक प्रकरण था सन बानवे का। इसमें मामले में था कि पुलिस के बल के लोग जो है वो एक सूचना मिली थी कि ग्राम बिरोही जो थाना विंध्याचल के अंतर्गत पड़ता है, वहाँ पे गांजे की तस्करी में एक व्यक्ति के पास कुछ गांजे रखे हुए हैं। उस सूचना पर पुलिस वहाँ पे पहुँचती है, लेकिन जो इस घटना का वादी मुकदमा है उनके द्वारा इस आशा का प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई गई कि जब पुलिस बल हमारे घर पर पहुँची है तो वहाँ पर जो इस घटना में हमारे भोला, जिस घटना में भोलानाथ तिवारी जी, जिनको पुलिस खोजने के लिए या सर्च करने के लिए घर पहुँचती है, उस समय भोलानाथ तिवारी जी घर पर मौजूद नहीं हैं, जैसा कि वादी मुकदमा कथन था, और वह दर्शन करने के लिए गए हुए थे और उनकी माता रामपत्ति देवी घटना पर घर पर मौजूद थी और पुलिस के लोगों के द्वारा रामपत्ति देवी को गाली गलौज दिया गया, वह मारा पीटा गया, वह बुरी तरह से अपमानित किया गया, जिसके परिप्रेक्ष्य में रामपत्ति देवी के द्वारा जो है यह कथन किया गया कि आप लोग मुझको बुरी तरह अपमानित कर रहे हैं, तो मैं जो है वह इससे अच्छा है कि मरना अपने आप को उचित समझूंगी। तो पुलिस के लोगों के द्वारा कहा गया कि इससे अच्छा है तुम मर जाओ। इस पर रामपत्ति देवी घर के अंदर जाती हैं और कनस्तर पर रखा मिट्टी का तेल डाल करके वो आत्महत्या कारित कर लेती हैं। जब वो आत्महत्या कारित कर लेती हैं तो वहाँ से जो है वह पुलिस के लोग उनको अपनी जीप में लाद करके जो है वह मौके से भागते हैं और साथ ही जो घटना स्थल पे वो लोग गए थे दबिश देने के लिए, वहाँ पर एक एनडीपीएस का मुकदमे का एक फर्द तैयार करते हैं, जिसमें वो दिखाते हैं कि एक सवा किलो जो है ये गांजा बोरिया पर बोरिया में ले करके जो भोलानाथ तिवारी हैं वह छत पर से कूद करके भागे हैं और वह जो है बोरिया गिर गया है नीचे और वो भागने में सफल रहे हैं। रामदेवी के मृत्यु के उपरांत इसमें वादी मुकदमा जो है वह रामपत्ति के पुत्र सुभाष दुबे यह इस मामले की उच्च अधिकारियों को संज्ञान में लाते हैं, जिस पर यह मामला पंजीकृत किया जाता है, जो कि अपराध संख्या तीन सौ पंचानवे ऑब्लिक बानवे यह पंजीकृत होता है और इस मामले की जांच सीबीसीआईडी को सुपुर्द की जाती है। जब इस मामले की जांच सीबीसीआईडी को सुपुर्द की गई तो इस मामले में पूरा प्रकरण दूध का दूध, पानी का पानी साफ आ गया और जांच में यह पाया गया कि पुलिस के लोगों के द्वारा उस समय उस महिला को प्रताड़ित किया गया था, जिसके कारण उस महिला ने आत्महत्या किया और साथ ही पुलिस के लोगों के द्वारा उस साक्ष्य को मिटाने का भी अपराध पाया गया और साथ ही आठ बटा बीस एन डी पी एस का भी अपराध होना पाया गया। जांचोपरांत सीबीसीआईडी के द्वारा एक सौ सीबीसीआईडी के द्वारा मुकदमा अपराध अंतर्गत धारा एक सौ तिरानवे, दो सौ ग्यारह, दो सौ अट्ठारह, एक सौ बीस भारतीय दंड विधान व साथ ही आठ बटा बीस एन डी पी एस के अंतर्गत आरोप पत्र जांचोपरांत माननीय न्यायालय में प्रेषित किया गया, जिस पर माननीय न्यायालय द्वारा संज्ञान लिया जाकर विचारण की कार्रवाई प्रारंभ किया गया। माननीय न्यायालय द्वारा विचारण में कुल दस अभियुक्तों के विरुद्ध विचारण प्रारंभ किया गया, जिसमें से दौरान विचारण दो अभियुक्तों की मृत्यु हो गई व दो के खिलाफ मामला उपशमित किया गया था व साथ ही छह अभियुक्तों के विरुद्ध विचारण कार्रवाई प्रारंभ हुई, जिसमें अभियोजन के द्वारा प्रबल पैरवी किया जाकर के कुल दस साक्षियों का साक्ष्य अभिलिखित कराया गया, जिसमें दौरान साक्ष्य अभिलिखित किया जाकर माननीय न्यायालय द्वारा अभियुक्तों को दोषित किया गया।
क्या दंड दिया
जी, इसमें कुल अभियुक्तों को, कुल छह अभियुक्तों को एनडीपीएस के अंतर्गत पाँच वर्ष का कठोर कारावास व आईपीसी की धाराओं में दो वर्ष का कारावास दिया गया है। तो इनके
कुल कितने कुल कितने साल की सजा सुनाई गई?
कुल मिलाकर के सजाएँ साथ साथ चलेंगी व कुल पाँच साल का, कुल पाँच वर्ष का कारावास अभियुक्त गणों को जो है वो दंडित किया गया है पाँच वर्ष के कारावास से।
जुर्माना भी कुछ लगाया
हाँ, इसके साथ ही जुर्माना भी दिया गया है। इस जुर्माने की राशि दो दो हजार रुपये अगर ये जो है दो हजार रुपये अर्थदंड से दंडित किया गया है।
कितना जुर्माना?
और साथ ही यहाँ पे यह भी इस स्तर पर स्पष्ट करना आवश्यक होगा कि जैसा कि अपने वर्तमान सरकार की मंशा है कि न्याय सभी व्यक्तियों को समान रूप से मिलेगा, चाहे कोई भी व्यक्ति कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो। तो यह इस बात का स्पष्ट उदाहरण है कि जहाँ पे कोई कितना भी उच्च पदस्थ व्यक्ति क्यों न हो, चाहे कोई कितना ही शक्तिशाली क्यों न हो, यह इस बात को स्पष्ट रूप से उजागर करता है कि न्याय सभी लोगों को समान रूप से मिलना है।
क्या नाम है सर आपका?
मैं आलोक कुमार राय, जिला शासकीय अधिवक्ता, फौजदारी मिर्जापुर।